जै गुरुदेव आप सभी का स्वागत है सब्तिरशी एस्ट्रोजी में और ये वीडियो में आज हम बात करेंगे सूर्य की संक्रांती जो आज धनुराशी में है जिसके सब को पता है कि आज आफ्टरनून में सूर्य धनुराशी में प्रवेश कर चुका है ठीके तो अब य चुरी एक स्वाट सकते हैं घ्र यह करेंगे में कोई हर राशी के लिए तो आपको प्रिम लीयो डिये जैने वाला हूँ प्रिक्षंसी देने वाला करेंगे पालत जो जाक्ता है कि स्थू्य घनुराशी में हें अंड़ णृ कि आठ अड़ल जनी ट्युibly में बात करेंगे तो आप जिसे आप चार्टा बनाएंगे तो आप देखेंगे कि व्रिशव लगने की कुंडली है और जमिनाई नवमांच लगना में बनता है व्रिशव लगने की और इसको वीनस ओन साइन लिबरा साइन में है और तबसे अच्छी बात की यही वीनस पैसिस नवमांच में है राहू के साथ ठीक है तो यह पाटिकुलर यह जो पूरा महिना यह धनू संक्रांती के धनू गोचर के हम बात करें सूरेगा तो बहुत अच्छे रिजवरेट यह दे सकता है खासकर टॉरस लगना और लिबरा लगना वालों को अगर वो इस डूरेशन में इस मन्त में उनका कोश रैसी प अगर यह जो है वह अपने ही राशी स्कॉर्पियो राशी में है और इस टॉरस लगना के लिए मंगल वैसे भी कारक माना जाता है और यह मंगल का अस्टम में रहना और यही मंगल नौमाश कुंडली में भी जाकर बढ़ी अच्छी पोशिशन पे है केप्रिकॉन राशी मे वहाँ भी एक्सॉल्टेट दो प्लानेट मेजर ली वेनस और मार्स दोनों ही मेरिटल हैपिनेस के लिए इंपॉर्टेंट है दोनों ही अपने बेस्ट पोशिशन में है इस पर्टिकुलर ट्रांजिट में तो यह ट्रांजिट ओंगोइं अगर कोई आपके कुछ एफर्ट हैं मैरेज को लेके इन सब को लेकर यह आपके लिए बड़ा काम करेंगा खासकर जब आप टॉरस, कॉर्पियो या लिब्रा लगना वाले पीपल हैं तो आपके लिए बड़ा अच्छा यह गोचर जाने वाला है बट इसके अपोजिट अगर हम बात करें जैसे के तुनों क के हम बात करें हैं या ओंगोइंग रिलेशन्शिप आपका है या चिल्डरन मैटरस में हो गए ठीक है अगर अब चाइल बर्द का प्लान कर रहे हैं हैं इस सब के लिए अच्छा नहीं है यह ट्रांजिट हैना क्यों के तो का वर्गो साइन में होना यहां पर यह बहुत अ चल रहा है इन सब मैटरस में खासकर वर्गो लगना के लिए हो गया या आपका त्याप्रिकॉन लगना वालों के लिए हो गया एरीस लगना वालों के लिए हो गया तो यह मैना यह पर्टिकॉलर यह ट्रांजेट उन ओन्गोइंग डिस्प्यूट के लिए बहुत अच्छ कर रहा है इसलिए यह मैंने आपको यह बता रहा है दूसरा हम बात करें कि mercury का सुर्य के साथ हो न जुपिटर ट्वेल्थ हाउस में इसका डिस्पोजेटर जो है वो ट्वेल्थ हाउस एरी साइन में है तो इस पूरे महने अगरम बात करें जेनरली अब संक्रांती के हम बात क क्या बोलता है कि अग만 आप कोई स्पिरिचुल प्रैक्टीशिज में है आप कोई के जी साधना में इंवार्ड है खासकर अगर आप जोतिश की अगर आप स्टूडेंट यह आप great वेहा है शोरी बात का दूराज्ची में हो ना परट्रोल्ड वाट शुन परेल्ड थी और अपरचिमेंटी देता है, खासकर अगर आप इस मेने अगर सूर्य मंदल स्तोत्र का अगर आप पाठ करें, ठीक है, आधित रिदे स्तोत्र का पाठ करें, यह सूर्य उपासना करेंगे, आपकी स्पिरिच्वल गुरूथ, जोतिश में गुरूथ के लिए सबसे इंपॉर्टे करेंगे तो यह जो रूलिंग पार्टी है उसके लिए महन अच्छा जाएगाई जाएगाई, उनके लिए उनके जो भी प्लानिंग्स होंगी, सब कुछ एग्जीशन में होगा, आपोदेशन पार्टी लाखमर जी कोशिश कर ले, कुछ अभी कर ले तो इस महने कुछ प्रिपरेशन करेंगी, इसका रिजर्ट उनको जाके मिलेगा जब सूर्य मकर राशी में गोचर करेगा तब, फिलाल सूर्य का धनु राशी में गोचर करना, रूलिंग पार्टी के लिए बहुत अच्छ रिजर्ट ये देने वाला है, प्रोफेशनल सक्सेस, कैप्रिकॉन प्रोफेशनल सक्सेस अगर आप कर रहे हैं, तो ये सब चीजों के लिए ये पर्टिकॉलर गोचर बहुत अच्छा रिजर्ट ये आपको देने वाला है, अगर इस पर्टिकॉलर ट्रांजिट में या ट्रांजिट पहले या इस ट्रांजिट के अंदर अगर कोई हॉस्पि होती है, तो ये गोचर अच्छा नहीं है, तो भी बहुत अच्छा रिजर्ट आने वाले समय उसका नहीं मिलता है, तो ये चीजों का भी अपको धेन रखना है, तो नेसे सरी जो भी रेमेडी होंगी होरोस्कोप में वह आपकर कर रहे हैं ज्यादा अच्छा है, तो कि वज़े से डिकप से ये सब चीजों देखना पड़ सकता है, मैरेश प्लानिंग जो नए कपल है, जो मैरेश होने की समभावना ढूंड रहे हैं, उनके लिए महना ये फ्रूटफुल हो सकता है, ठीक है, मेडिकल मामले में, हेल्थ इशूस के मामले में अच्छा ये नही ये महना थोड़ा सा केरफुल रहने की जोर्वत है, उनको ज्यादा महनत इनको करनी पड़ सकती है, कारण क्या है, इस पार्टिकुलर जो लगना जो इस टाइम पर उदाय हो रहा है, इस संकरांती में, वहां फोर्थ हाउस का जो लॉड है सूरिये, वो अश्टम में है, ध दोनों कॉंबिनेशन जो है, वो अश्टम में बन रहा है, अश्टम का लॉड को जाके ट्वालत में है, तो प्रॉब्लम साना, अना मन का भटका, अब्स्रेक्शन से सब चीजें की पर्टिकुलर कॉंबिनेशन ये देता है, ये ये पूरा लागू रहेगा आपका पूरा दूसरा फिफ्ट हाउस, वो भी एजूकेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, वो भी सूर्य के साथ ही अश्टम में है, तो इसलिए फॉर्थ और फिफ्ट दोनों की सिच्वेशन चेना होने की वज़ेस था, इसलिए जो स्टुडेंट्स एजुकेशन में इन्वर्ट है, उ तो फाइनिशल गेंज के लिए देखिए दो दो चीशन सबसे इंपॉर्टेंट है, शुक्र का हमारा देखना और 11 थाउस हमारे लिए कैसा है यह देखना, तो 11 थाउस में है राहू, ठीक है, और यही नौमांश में भी वर्गॉत्तम होता है शुक्र के साथ, ठीक है, पैस सबसे एक्सेलेंट कॉंबिनेशन है फाइनिशल गेंज के लिए, तो इस महने, बट प्रॉब्लम यह है कि यह फाइनिशल के इस तब होगा, जब एफर्ट लगाया जाए, कि बिना एफर्ट के यह बागे से नहीं मिलने माला है, इस पूरे महने, इस पूरे महने, अगर महने चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जुपेटर बनता है अकारक, इस पर्टिकुलर, और अकारक का मतलब वो है, कि जो भी रिजल्ट होंगे, वो एफर्ट के साथ मिलने वाले, बिना एफर्ट के मिलेंगे नहीं, तो यह कुछ फाइनिशल आस्पेक्ट को लेग देखते हैं, कि जैस्ट एक मेरा एक छोटा सा एक अनलेसिस था इस पर्टिकुलर बूचर के लिए, कुछ आपकी स्पेटिफिक क्वेरीज हैं, कुछ हैं, तो आप कमेंट सक्षिन में डाल सकते हैं, मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको अड्रेस करूँगा, और अर मेंडियल मेजर से मैं तो तर यह दो चीजों का आप जरूर करें, बेनिफिट तुरंत मिलेगा, धन्यवाद.